सुप्रभात दोस्तों, आज फिर से मैं आपके सामने हूँ एक तरोताज़ा और बिल्कुल नए विषय के साथ। और इस विषय का जो शीर्षक है वह यह है कि पुरुषार्थ क्या है। लेकिन इससे पहले कि मैं विषय की शुरुआत करूँ, मैं आपको बता दूँ कि मैं अभी पटना के मशहूर पार्क राजधानी वाटिका में हूँ और यहाँ पे सुबह सुबह सैकड़ों लोग आते हैं मॉर्निंग जॉगिंग करने, मॉर्निंग वॉकिंग करने। इसलिए अगर ऐसे जगह पर हो जहाँ ऊर्जा भरपूर हो तो आपकी विषय भी कुछ इसी तरह से होगी। इसलिए आज का जो हमारा परिचर्चा का विषय है वह यह है कि पुरुषार्थ क्या है। दोस्तों, इस विषय पर आप लोगों ने कई सारे वीडियो देखे होंगे, कई सारे आर्टिकल्स पढ़े होंगे और ज़्यादातर में मैं खुद कई सारे देखा हूँ, ज़्यादातर में पुरुषार्थ को सिर्फ विपरीत लिंग के समकक्ष रख के देखा जाता है। यानी अगर महिला के लिए बात करें तो पुरुषों की तुलना में देखा जाता है या पुरुषों के लिए बात करें तो महिला के तुलना में देखा जाता है। यानी कि कुल मिलाकर इसका जो विश्लेषण है या इसकी जो समझ है वह सिर्फ एकांकी हो जाती है। एकांकी यानी कि केवल और केवल आप कह लीजिए कि आकर्षण, सेक्स और यौन इच्छाओं तक ही जोड़कर इसको देखा जाता है। यह पुरुषार्थ को काफ़ी संकुचित या काफ़ी नैरो डाउन करके समझने की ये आ, समझ है, या यह कह लें कि जो लोगों ने इस पे बोला है या व्याख्या किया है वह इससे ऊपर उठ नहीं पाए, इसलिए उनकी समझ वहाँ तक ही रह गई। अगर इस पे बात करें तो पुरुषार्थ केवल एक विषय या एक ही दिशा में जाने वाली चीज़ नहीं है, यह समग्रता का चीज़ है, संपूर्ण जीवन दर्शन है पुरुषार्थ। पुरुषार्थ केवल आपके भोग विलास में आपकी कितनी इच्छाएं जागती है सिर्फ वहाँ तक नहीं है, वह तो इसका एक लेसन का एक पेपर है या एक चैप्टर मात्र है, जबकि पूरी किताब इससे कहीं ज़्यादा है। पुरुषार्थ केवल अच्छी परिस्थितियों में ही आपको भोग विलास करने की क्षमता नहीं देता है। अगर सही में अगर पुरुषार्थ किसी में जागा हुआ है तो वह विपरीत से विपरीत परिस्थितियों में धैर्य और संयम के साथ अडिग होकर खड़ा रहेगा। बिल्कुल सही। देखिए, जीवन में अगर कोई यह सोचता है कि जीवन केक वॉक है या हमेशा अच्छी अच्छी चीज़ें जीवन में आती रहेगी या हमेशा इंजॉयमेंट होगा, हंसी खुशी होगा और यही पुरुषार्थ है कि आप जीवन को कितना भरपूर इंजॉय करते हैं, तो आप सिर्फ सिक्के का एक पहलू देख रहे हैं। सिक्के का दूसरा पहलू यह है कि जीवन बिना दुख के, बिना अवसाद के, बिना अभिव्यंजना के, बिना कुछ ना होने की जो टीस है उसके बिना जीवन संपूर्ण नहीं होती। या ठीक उसी प्रकार है कि कोई भी फिल्म जो है वह बिना विलन के, बिना मारपीट के, बिना आप देखते होंगे कि बिना उसमें हीरो के स्ट्रगल के वह कंप्लीट नहीं होती, उसी तरह से जीवन है। जीवन एक लय या एक रेखीय नहीं है जिसमें सिर्फ हंसी खुशी या सिर्फ अच्छी अच्छी चीज़ें ही हों। पुरुषार्थ इस परिस्थितियों में कैसे खुद के मजबूत किया जाए, खुद को संयमित रखा जाए और इन परिस्थितियों से डटकर लड़ा जाए, उसके लिए भी पुरुषार्थ जाना जाता है।
पुरुषार्थ बहुत खुशी में बहुत ज़्यादा खुश होना नहीं बताता है, पुरुषार्थ बहुत ज़्यादा दुख में दुखी नहीं होना बताता, एक संयमित लाइफ की बात करता है। पुरुषार्थ आपकी आंतरिक ऊर्जा है। आंतरिक ऊर्जा से कहने का मतलब यह है कि आपकी आंतरिक ऊर्जा जब ज़्यादा होगी तो बाह्य ऊर्जा आपको प्रभावित नहीं करेगी या आपको विचलित नहीं करेगी। इसका आशय यह है कि आप अंदर से संपूर्ण या भरपूर रहेंगे तो बाहर के खाद्य पदार्थ, बाहर के आकर्षण, बाहर के वस्तु आपके सामने कमियाँ नहीं प्रस्तुत करेंगे और आप व्यर्थ में उनके तरफ आकर्षित होकर, ललायित होकर खरीदारी या उनके तरफ दौड़ने नहीं लगेंगे। तो अल्तोगत्वा आप में एक धैर्य, एक अस्थिरता का भाव उत्पन्न होगा और आप जीवन में ज़्यादा संतुष्ट होंगे, ज़्यादा संतुलित होंगे। पुरुषार्थ वह ऊर्जा है जो आपको वजन देता है, भार देता है कि आप हल्की चीज़ों से प्रभावित नहीं होते हैं या जल्दी में कोई आपको आपके मनोस्थिति या आपके दैहिक स्थिति को बदल नहीं देता है। कहने का आशय यह है कि अगर हल्का व्यक्तित्व तो है तो कोई भी आके कुछ बोलता है तो आप तुरंत उसकी बातों में आ जाते हैं या उससे प्रभावित हो जाते हैं या तुरंत कोई फैसला कर बैठते हैं जो भविष्य में हो सकता है कि वह आपके लिए ठीक ना हो। पुरुषार्थ आपके व्यक्तित्व को वजन देता है। आप जल्दी किसी के बातों से प्रभावित नहीं होते हैं, पूरा विश्लेषित करते हैं, पूरा तार्किक आधार पर उसको कसते हैं, उसके बाद आपको ठीक लगता है तो आप निर्णय लेते हैं। यानी आपके व्यक्तित्व में जब वजन होगा तो जल्दी से दूसरे किसी का व्यक्तित्व आपके ऊपर हावी नहीं होगा, चाहे वह वाणी से हो, चाहे वह सौंदर्य से हो, चाहे वह धन से हो, चाहे वह प्रगति से हो, चाहे वह सत्ता से हो। तो ये पुरुषार्थ का वजन है। उसके बाद अगर अगली बात करें तो पुरुषार्थ में इतनी ताकत होती है कि बाह्य जो कहते हैं कि बाह्य बीमारियाँ या जितने भी तरह के रोग हैं वह आपको विचलित या डराते नहीं हैं। कई बार हम निरोग होते हुए भी डर की स्थिति में जीते हैं। कई बार हमें कुछ नहीं होता है फिर भी हम हमेशा भयांकृत होते हैं या आशंकित होते हैं कि अगर कुछ हो गया तो क्या होगा। इस सारी परिस्थिति में पुरुषार्थ आपको स्थायित्व देता है, आपको सबलता देता है, आपको आत्मबल देता है कि अगर आपको कुछ नहीं है तो कुछ नहीं होगा और कुछ होने की भी संभावना नहीं है। तो पुरुषार्थ आपको ना सिर्फ नकारात्मकता से लड़ना सिखाता है बल्कि आपको आशान्वित भी करता है कि परिस्थितियाँ बदल सकती है, लेकिन आपके लिए वह बदली हुई परिस्थितियाँ कोई खास मायने नहीं रखती। वह बस परिस्थितियाँ मात्र है जो कि बदलते रहती है समय के साथ। आज अच्छी है, कल बुरी भी हो सकती है, कल बुरी है, आज अच्छी भी हो सकती है। और यह चक्र है जो चलता है, इसमें ना मेरा बस है ना किसी का बस है और हर आदमी पर यह लागू है। तो पुरुषार्थ आपको धैर्य देता है, आत्मबल देता है और आपको पुरुषार्थ भी देता है। उसके बाद पुरुषार्थ की अगली बिंदु पर बात करें तो पुरुषार्थ आपके अंदर ज्ञान भी पैदा करता है। जब आपके अंदर स्थिरता आता है, आपके अंदर आत्मबल आता है, आपके अंदर मनोबल होता है, तो आपके अंदर इच्छाएं भी जानती है कि कई चीज़ों को हम जानें और आप ज्ञान के प्रति आपके अंदर ललक होती है, इस दुनिया को समझने के प्रति, इसके सारे समीकरण को समझने के लिए आपके अंदर आकर्षण जागता है और आप ज्ञान के तरफ आपकी स्वतः जो आपकी रुझान है वह बन पड़ती है और आप कई चीज़ों को जानते हैं, कई चीज़ नहीं भी जानते हैं तो आप पूछते हैं। और पुरुषार्थ इसी के साथ आपको यह भी ताकत देता है कि आप में शर्म लाज बहुत नहीं होता है। आपको जहाँ ज़रूरी होता है कि मुझे पूछना चाहिए किसी के सामने, अगर छोटा बन के भी ज्ञान मिले तो आप ले लेते हैं। यह पुरुषार्थ आपको क्षमता देता है, आपके अंदर व्यर्थ का घमंड, व्यर्थ का अकड़ नहीं देता है, क्योंकि पुरुषार्थ इनसे बड़ी ऊर्जा है। जब बड़ी ताकत आती है तो छोटे ताकत बौने पड़ जाते हैं, तो जो घमंड है, अभिमान है, गुस्सा है, अहंकार है, यह आपके नीचे दबे होते हैं और आप इन पर राजा बन के शासक बनते हैं। आपके ऊपर यह कभी हावी नहीं हो पाते हैं। और जहां आपको लगता है कि सही है, जहां आपको ज्ञान की प्राप्ति होगी, प्रसिद्धि की प्राप्ति होगी, जहां कुछ आपको मिलेगा, आप वहां पर निसंकोच, बिना झिझक, बिना किसी का परवाह किए आप आगे बढ़ते हैं और उसको प्राप्त करते हैं। तो इस तरह से पुरुषार्थ आपकी सफलता में भी सहायक है और जहां भी आपको सफलता के राह नज़र आते हैं, पुरुषार्थ वहां पे लग जाता है, एड़ी चोटी का जोर लगाता है और सफलता के सारे समीकरण को ध्वस्त करने में विश्वास रखता है और टकराता है। सबसे बड़ी बात है, मुंह नहीं चुराता है। यानी कि आप भीड़ में भी होगे, जो नेतृत्व की क्षमता है, जो आगे बढ़कर बोलने की क्षमता है, या भीड़ में सब बोल रहा हो वहाँ चुप लगाने की जो क्षमता है, दोनों क्षमता आपके पास होगी। यानी जहाँ पर आपको लगता है कि आपको बोलना चाहिए आप बोलते हैं, आपको लगता है कि जितना बोलना चाहिए आप उतना ही बोलते हैं। अगर आपको लगता है कि यहाँ बोलना ठीक नहीं है, आपको लाख कोई चाले आप नहीं बोलेंगे। तो ये पूरा पुरुषार्थ आपको यह ताकत देता है। यह तो कुछ व्यवहारिक जीवन है, उसके बाद आध्यात्मिक जीवन में भी पुरुषार्थ आपको काफ़ी सबलता देता है। आप ईश्वर के सामने, भगवान के सामने हाथ जोड़ेंगे, आपके सामने भगवान साक्षात्कार आपको मिलेंगे, क्योंकि आपके अंदर इतनी ऊर्जा होती है कि वह ऊर्जा भगवान को आकर्षित करती है और उनकी आशीर्वाद आपको प्राप्त होती है। वह भी खुश होते हैं कि कोई व्यक्ति आया है जो वाकई में ऊर्जान्वित है, वाकई में यह आदमी साधारण नहीं है। तो आपको जान भगवान आप में रुचि लेते ही लेते हैं, इंटरेस्ट लेते ही लेते हैं और आपको आशीर्वाद देते ही देते हैं। तो ये तो आध्यात्मिक जगत के हुए। उसके बाद आध्यात्मिक क्षेत्र में और भी आप आगे बढ़ते हैं। आध्यात्मिक समझ आपकी गजब की होती है। कोई भी रहस्यमयी विषय हो, कोई भी अदृश्य विषय हो जिस पे लोग घंटों बात करते हैं, आपको वह भाव में उतर आता है। आप समझने लगते हैं कि ये ऐसा क्यों है या ऐसा क्यों हो रहा है। यानी जो करण और कारण का सिद्धांत है, जो कॉज और इफेक्ट का सिद्धांत है, उसमें जो कड़ियां हैं वह भी आप जोड़ पाते हैं या समझ पाते हैं। इसलिए जीवन में स्पष्टता, वाणी में स्पष्टता, सोच में स्पष्टता और निर्णय में स्पष्टता आपकी दिख पड़ती है या कोई भी आदमी आसानी से उसको समझ सकता है या दिख जाता है। तो यह भी पुरुषार्थ है। पुरुषार्थ कैसे करते हैं, कैसे बढ़ाया जाता है, इसके कई तरीके हैं, कभी उस पर भी अलग से हम ज़रूर बात करेंगे। लेकिन आज हम जो बात करें पुरुषार्थ है क्या, उसके बाद अगर शारीरिक क्षमता की बात करें तो इस क्षेत्र में तो गजब का पुरुषार्थ का काम आता है और ज़्यादातर लोग पुरुषार्थ को इसी क्षेत्र से जोड़कर देखते हैं। आप दिन भर काम करें, आप थकेंगे नहीं, आप जो भी काम करें उसमें मन लगेगा। शारीरिक व्यायाम करें, शारीरिक कुश्ती करें, शारीरिक दौड़ें, आप दौड़ते जाएंगे, आपको मज़ा आएगा और आप इंजॉय करेंगे और आप में थकावट श्लेष मात्र का भी नहीं आएगा और आप फिर से अगले किसी दूसरे काम के लिए तैयार रहेंगे। कई बार मैंने देखा है कि कोई आदमी विशेष शारीरिक श्रम करता है तो मानसिक श्रम करने में पीछे हो जाता है, लेकिन पुरुषार्थ आपको इतनी ताकत देता है कि शारीरिक श्रम करने के बाद भी मानसिक रूप से आप नहीं थकते हैं और उसके बाद जब आप मानसिक कार्यों में लगते हैं तो वहाँ भी अव्वल दर्जे का प्रदर्शन आप करते हैं। पुरुषार्थ समग्र जीवन दर्शन है, इसकी जितनी व्याख्या की जाए कम है। इसी प्रकार से अगर पुरुषार्थ की बात करें तो पुरुषार्थ ज़्यादातर लोगों की ऊर्जा तब जागती है जब वह ग्रुप में होते हैं, समूह में होते हैं, परिवार में होते हैं, अपने दोस्तों के बीच होते हैं। अकेला आदमी, अकेला व्यक्ति में कम आप देखेंगे कि उसमें इतनी क्षमता है कि कहीं भी खड़ा होकर कहीं भी प्रदर्शन कर सके या कहीं भी किसी के साथ भी बातचीत कर सके। अकेला आदमी संकुचित आदमी होता है, चुप आदमी होता है, शांत आदमी होता है और सब चीज़ सहन करने वाला होता है या सब कुछ स्वीकार करने वाला होता है। लेकिन पुरुषार्थ आपको ताकत देता है, आपको ऊर्जा देता है, आपको आत्मबल, आत्मविश्वास देता है कि आप अकेले होते हुए भी अपने आप में एक फौज हैं, जो कहते हैं ना वन मैन आर्मी, वह आप बन सकते हैं और आपको कभी भी किसी की ज़रूरत नहीं महसूस होगी। हाँ, आप उसका सही तरीके से जानेंगे कि ज़रूरी है। आप ऐसा नहीं है कि भीड़ से आप किसी के साथ नहीं जाएंगे या बात नहीं करेंगे या किसी के साथ नहीं रहेंगे, लेकिन आपको उसकी कमी महसूस नहीं होगी। आप जहां बैठ जाएंगे सभा वहीं से शुरू होगी, जिस लाइन में लग जाएंगे लाइन वहीं से शुरू होगी। तो आप में धैर्य भी गजब का होता है, साहस भी गजब का होता है, निडरता गजब का होता है। तो जितने भी अलंकार आप जोड़ लीजिए अच्छे अच्छे, सब पुरुषार्थ से जुड़ते हैं और विपरीत परिस्थिति में यह चट्टान बनकर आपको खड़ा रहना सिखाता है। तो कुल मिलाकर दोस्तों आज के विषय में बस इतना ही। फिर हम अगले प्रस्तुति में किसी नए विषय के साथ आपके सामने आएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।